नमस्कार दोस्तों, आप सबका आप सभी के चैनल skplumbingworks में स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने अपना ही चैनल skplumbingworks को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, जिससे नई वीडियो आने पर सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोग के बीच में एक प्लम्बिंग का नया वीडियो लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप लोग थंबनेल में देख के तो समझ गए होंगे कि आज मैं किस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों, आज मैं drainageline में जो हम पाइप यूज करते हैं उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों, हम drainageline में या पीवीसी पाइप का इस्तेमाल करते हैं या फिर चीनी मिट्टी के पाइप का इस्तेमाल करते हैं, इन्हीं दो पाइप का हम इस्तेमाल करते हैं। तो आज मैं इन्हीं दोनों पाइप के बारे में एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों के बारे में बात करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखना। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। यह दोस्तों पीवीसी पाइप है, इसका फुल फॉर्म पॉलीवाइनिल क्लोराइड है। यह प्लास्टिक का पाइप होता है। अब हम बात करते हैं चीनी मिट्टी के पाइप के बारे में। तो यह दोस्तों जो अपना लाल मिट्टी होता है उससे यह पाइप तैयार किया जाता है। जि-, जिस तरह से ईंट आग की भट्टी में तैयार होती है उसी तरह से इस पाइप को भी तैयार किया जाता है, इसीलिए इसको चीनी मिट्टी का पाइप कहते हैं। अब हम बात करते हैं पीवीसी पाइप के लेंथ के बारे में। तो यह दोस्तों दो साइज में अवेलेबल है, एक 10 फुट में और एक 20 फुट में। यह दो साइज में यह पाइप अवेलेबल है, पीवीसी पाइप। अब हम बात करते हैं चीनी मिट्टी पाइप के लेंथ के बारे में। तो दोस्तों यह जो चीनी मिट्टी का पाइप है ये आपको 2 फुट में अवेलेबल है मार्केट में, 2 फुट से बड़ा नहीं आता है। अब हम बात करते हैं पीवीसी पाइप के फिनिशिंग के बारे में। तो यह जो पीवीसी पाइप है दोस्तों, प्लास्टिक का होने के कारण इसका जो फिनिशिंग है अंदर से एकदम स्मूथ रहता है। वहीं हम बात करते हैं चीनी मिट्टी पाइप के फिनिशिंग के बारे में। तो यह चीनी मिट्टी का पाइप होने के कारण इसका जो अंदर से फिनिशिंग है यह थोड़ा रफ रहता है। अब हम बात करते हैं पीवीसी पाइप के जॉइंटिंग सिस्टम के बारे में। तो पीवीसी पाइप का जो जॉइंटिंग सिस्टम है वह लुब्रिकेंट से किया जाता है, कोई कोई सॉल्यूशन से भी इस पाइप को ज्वाइंट करता है। वहीं हम बात करते हैं चीनी मिट्टी पाइप के जॉइंटिंग के बारे में। तो दोस्तों यह हर दो-दो फुट पे इसको हमें ज्वाइंट करना पड़ता है और इसका जॉइंटिंग सिस्टम सीमेंट से इसको हमें ज्वाइंट करना पड़ता है। अब हम बात करते हैं पीवीसी पाइप के वाटर फ्लो के बारे में। तो दोस्तों पीवीसी पाइप में जो drainageline का वाटर फ्लो है वह स्मूथ होने के कारण फास्ट जाता है। वहीं हम बात करते हैं चीनी मिट्टी का पाइप के वाटर फ्लो के बारे में। तो दोस्तों यह जो पाइप है रफ होने के कारण इसका जो वाटर फ्लो है पीवीसी पाइप से थोड़ा कम जाता है।
अब हम बात करते हैं पीवीसी पाइप में ब्लॉकेज के बारे में। तो दोस्तों, यह जो पाइप है स्मूथ होने के कारण इसमें ब्लॉकेज और चौकअप के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। वहीं हम बात करते हैं चीनी मिट्टी के चौकअप और ब्लॉकेज के जो चांसेस हैं, वह अंदर से पाइप रफ होने के कारण इसमें ब्लॉकेज और चौकअप के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वहीं अब बात करते हैं पीवीसी पाइप के ड्यूरेबिलिटी के बारे में। तो जो पीवीसी पाइप है, यह बहुत लॉन्ग लाइफ तक चलता है एज कंपेयर टू चीनी मिट्टी का पाइप। वहीं हम बात करते हैं चीनी मिट्टी के पाइप की ड्यूरेबिलिटी का। तो दोस्तों, यह इसका जो ड्यूरेबिलिटी है अपना पीवीसी पाइप से थोड़ा कम है। अब हम बात करते हैं प्राइस का डिफरेंस के बारे में। तो दोस्तों, जो पीवीसी पाइप है, इसका प्राइस चीनी मिट्टी के पाइप से हाई है। वहीं हम चीनी मिट्टी के पाइप के प्राइस के बारे में बात करते हैं तो यह चीनी मिट्टी का पाइप है, पीवीसी पाइप से इसका रेट कम है। तो दोस्तों, यही दोनों पाइप के बीच में डिफरेंस है। मेरे हिसाब से drainageline के लिए पीवीसी पाइप सबसे बेस्ट है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। ऐसे बहुत सारे प्लम्बिंग के मैं नए नए वीडियोस लाता रहूँगा। इसी तरह फिर से आपसे नई वीडियो मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।